तो स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में, अ, प्रोनाउन का जो हम डिटेल से स्टार्ट किया था उसका पार्ट टू हम डिस्कस करने वाले हैं। अब तक हमने दो टाइप के प्रोनाउन कर लिए हैं, पोसेसिव और पर्सनल। और आज हम अपनी इस वीडियो में करेंगे रिफ्लेक्सिव और Emphatic Case या फिर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन या एम्फेटिक प्रोनाउन। ओके, इंट्रोडक्शन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दिया था अपनी पिछली वीडियो के अंदर कि प्रोनाउन क्या होता है। A word used in a place of a noun, यानी नाउन की जगह पे आने वाले को हम क्या कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। और प्रोनाउन क्या काम करता है? प्रोनाउन वही काम करता है जो एक नाउन काम करता है। मैं तो इसको यही कहता हूँ कि भैया तुम तो नाउन के भैया हो, भाई हो तुम, ठीक है। मतलब नाउन जब थक जाता है तो प्रोनाउन आ जाता है एक तरीके से, नाउन की रिपीटिशन रोकने के लिए प्रोनाउन आता है। तो ये चीज़ें हम डिस्कस करते आए थे अब तक की। हमने जितनी भी बेसिक क्लासेस देखी हैं उसके अंदर नाउन बार बार आना, प्रोनाउन भी उनका आना हुआ था। वहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस भी किया था कि प्रोनाउन क्या होता है, कैसे वर्किंग करता है। तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वाली जाके वीडियो देखिए ताकि आप लोगों को ये लेक्चर अच्छे से समझ में आ जाए। और पिछली वाली वीडियो जो इससे रिलेटेड है कि इसका पार्ट वन जो मैंने कराया था प्रोनाउन का, वो आपको देखनी कंपलसरी है, क्योंकि देखिए पढ़ाने का जो मेरा स्ट्रक्चर है वो हर सेंटेंस को ब्रेक करने का है। अब आप नए हो, आप देख रहे हो, आपको सेंटेंस यहाँ पे सामने लिखा हुआ है, आपको ब्रेक करना ही नहीं आ रहा है, तो भाई ये वीडियो आपके लिए व्यर्थ ही होने वाली है। तो बिना टाइम गवाए आज की अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपके लिए लिख दी हैं यहाँ पर ऑलरेडी। हर जब तक ये प्रोनाउन चलेगा तब तक ये बार बार आपके दिमाग में आते रहेंगे। टाइप्स ऑफ प्रोनाउन मैंने आप लोगों को बताया था कि दस टाइप के होते हैं। एक ग्यारहवां टाइप ऐसे समझ लो मिसलेनियस कहेंगे हम उसको, यानी अन्य विभिन्न, कुछ बचे गए, मतलब कि कुछ ऐसे प्रोनाउन जो इन कैटेगरीज में नहीं आ पाएंगे उनको हम उसमें डाल देंगे। ओके, तो हमने क्या देखा है, पर्सनल प्रोनाउन देख चुके हैं, पोसेसिव प्रोनाउन देख चुके हैं। पर्सनल का क्या मतलब होता है, जो पर्सन की बात करते हैं। हमारे सामने तीन पर्सन आए थे। तीन पर्सन कौन कौन से थे, फर्स्ट पर्सन था, सेकंड पर्सन था और थर्ड पर्सन था। क्लियर। फर्स्ट पर्सन कौन होते हैं, आई और वी। सेकंड पर्सन कौन होते हैं, यू। सेकंड पर्सन यू, अरे यार ये क्या हो रहा है, यू। और थर्ड पर्सन कौन होते हैं, थर्ड पर्सन होते हैं टॉक अबाउट। अरे तेरे को क्या हो रहा है, टॉक अबाउट, टॉक अबाउट जिनके बारे में बात, अरे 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 ये तो थोड़ा सा मैंने अलग लिख दिया, यहाँ पर टॉक अबाउट नहीं आना था, यहाँ पर आना था he she it, he she it they, ये थर्ड पर्सन होते हैं। क्लियर। आई वी को हम कहते हैं, ये सी लग रहा है, आई वी को हम कहते हैं स्पीकर, जो बात करते हैं, जो बात करते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूं तो मैं स्पीकर हूं, मैं फर्स्ट पर्सन हूं। सेकंड पर्सन कौन होते हैं, जो मेरी बात सुन रहे हैं, जो आप सुन रहे हो, तो मेरी बात सुनने वाले क्या कहलाएंगे, लिसनर। और थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात हो रही है, बात हो रही है जिसके बारे में, उसको कहते हैं टॉक अबाउट, यानी थर्ड पर्सन, क्लियर। तो ये हमने फर्स्ट पर्सन के अंदर देखा था। पोसेसिव, पोसेसिव का मतलब होता है अधिकार जताना, अधिकार जताने वाले, अधिकार जताने वाले। ये दो टाइप के मैंने आप लोगों को कराए थे पोसेसिव, एक होते हैं पोसेसिव प्रोनाउन और एक होते हैं पोसेसिव एडजेक्टिव। तो ये मैंने अच्छे से क्लियर किया था, इनके ऊपर एरर भी हमने डिस्कस किया था पिछली वीडियो के अंदर। और फिर से कह रहा हूं, अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए वो वाली वीडियो, ताकि आप लोगों को ये वाली वीडियो अच्छे से समझ में आ जाए। और आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम करने वाले Reflexive और एम्फेटिक, एक एक करके डिस्कस करेंगे दोनों को। और बाकी हमारे सामने बच जाएंगे ये छह और एक बच जाएगा मिसलेनियस, क्लियर। उसको हम वहां पे डिस्कस कर लेंगे जब ये सारे खत्म हो जाएंगे। और जब आपका ये प्रोनाउन खत्म हो जाएगा तो मान लीजिए सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट तो ज्यादा हो रहा है, मान लीजिए सिक्सटी परसेंट, ओके ये काट देते हैं, सिक्सटी परसेंट आपका english grammar का पोर्शन खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा एक वाइड एंगल है इसको आपको इंग्लिश में समझने के लिए, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आएंगे प्रोनाउन के अंदर। ओके, आते हैं Reflexive के अंदर। आपने टेंथ के अंदर, ट्वेल्थ के अंदर, इवन टेंथ के अंदर तो सुन लिया होगा, या फिर आपको ये वर्ड बड़ा सुना सुना भी लगता होगा, रिफ्लेक्ट। क्या होता है रिफ्लेक्ट? कोई भी भाई आपके सामने यहां पर अगर मैं एक मिरर रख दूं, तो यहां मिरर रख दिया और यहां पर, यहां से मैंने एक कोई रोशनी यहां से निकाली और यहां इस मिरर पे लगी और वापस हमारी तरफ आ जाती, तो इसको क्या कहते हैं, रिफ्लेक्ट होना। क्लियर। तो ये Reflexive वही है, यानी इसमें आप कुछ करेंगे, ये काम आपके ऊपर ही हो जाएगा, उसको कहते हैं Reflexive। Reflexive case है या फिर Reflexive Pronoun है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ओके, इसकी डेफिनेशन हम देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या कह रहा है, if doer, if a doer, ये आना था यहाँ पे, मैं मिस्टेक मैंने कर गया। If a doer and a receiver of an action is the same person और थिंग, क्या कह रहा है, अगर, अगर डूअर और रिसीवर किसी एक्शन का सेम है, सेम पर्सन या सेम थिंग है, कोई चीज वो इंसान या वो कोई चीज है, use the receiver in Reflexive case. तो रिसीवर की जगह पर आप Reflexive case use करेंगे। जैसे भाई साहब मैं करने वाला, जैसे मैं आई, आई मैं करने वाला, मैंने गड्ढा खोदा किसी और के लिए और गिर गया मैं, तो यानी ये एक्शन मुझ पर ही हो गया, तो इसलिए यहां पर मैं अपने लिए यहां पर, यहां यहां रिसीवर की जगह एक ऐसा वर्ड रखूंगा जो मुझ पर ही वो एक्शन करवा दे, तो वो होता है myself. Clear. I killed myself, जैसे मैंने अपने I hurt myself, I injured myself, मैंने खुद को इंजर्ड कर लिया, मैंने खुद को मार लिया, मैंने खुद के लिए गड्ढा खोद लिया, तो ये वाली जो चीजें हैं वो Reflexive में आ जाती हैं। ओके, तो यहां पर आप लोगों के सामने ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट लिखे हुए हैं, हम इससे ऑलरेडी परिचित हैं कि भैया ये क्या होते हैं, कैसे इनकी वर्किंग होती है। आई, मी, और यहां पर आप देखेंगे, ये देखिए, आई अगर करने वाला और अपने ऊपर ही कर रहा है तो मी नहीं करेंगे, तो इनकी जगह क्या लगाएंगे, माई सेल्फ लगाएंगे। वी, वी का क्या होता है? Our selves होता है। ध्यान रखना, स्पेलिंग का बड़ा ध्यान रखना। यू, यू का क्या होता है? Your self होता है और your self भी होता है, क्योंकि भाई एक, एक बंदे के लिए भी यू लगता है और बहुत सारों के लिए भी यू लगता है। ओके, ही, ही क्या होता है? ही के लिए होता है हिमसेल्फ। अगर ही करने वाला और ही के ऊपर ही वो एक्शन हो जाए तो क्या लगाएंगे? हिमसेल्फ। She, she के लिए क्या लगता है? हर सेल्फ। It के लिए क्या लगता है? It self. दे के लिए क्या लग सक, क्या लगता है? देमसेल्व्स। तो यहां पर स्पेलिंग के ऊपर बड़ा फोकस करना है आप लोगों को। और ये जो है it self लगता है जानवरों के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। ओके, वो अलग बात है कि आपके जान, आपके घर में कोई जानवर है, आपने उसका कोई नाम अपने लिए, मतलब आ, आपने उसके बड़े प्यार से नाम रख रखा है, तो उसके लिए आप हिमसेल्फ हरसेल्फ आप लगा सकते हो वहां पे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ओके, तो ये जो चीज थी आज की एक छोटी सी एक टेबल है, इसी से हम शुरुआत करने वाले हैं। एक बार आपको अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू Reflexive case को समझा देता हूं। चार एग्जाम्पल लिखे हैं मैंने आपके सामने। अपनी ट्रिक क्या रहेगी इन एग्जाम्पल को करने की, कि वही सेम हम इनको ब्रेक करेंगे। She killed her, she killed her में इसमें वर्ब क्या है? वर्ब है इसमें किल्ड। कैसे पता किया सर? अरे वर्ब वो होता है, वर्ब के ऊपर तो मैं ऑलरेडी छह यानी छह नहीं तीन क्लासेस में ले चुका हूं, लगभग आधे आधे घंटे यानी डेढ़ घंटा या उससे भी ज्यादा मैंने उसके ऊपर टाइम दिया है इस वर्ब को समझाने के लिए कि वर्ब क्या होता है, वर्ब कैसे वर्क करता है। बेसिक मैंने आप लोगों को समझाया। फिर भी जिस बच्चे को नहीं पता एक बार रिवीजन हम हमारी यहाँ हो जाएगी कि वर्ब क्या होता है। वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जो एक्शन को रिप्रेजेंट करे। क्या सर ये एक्शन को ही रिप्रेजेंट करेगा? नहीं, ये कुछ और भी कर सकता है, बट उसके लिए आप लोगों को वीडियो देखनी पड़ेगी प्रीवियस वाली, क्योंकि यहाँ पर अगर वो चीजें कराऊंगा तो और ज्यादा लेंथी हो जाएगी, मुझे नहीं लगता कि वो वर्थ it है यहाँ करवाना। थोड़ा बहुत आप लोगों को ब्रीफ यहाँ पर आइडिया दे देता हूं कि वर्ब क्या होती है जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे। ओके, इसकी तीन फॉर्म होती है। सर क्या तीन ही फॉर्म होती है? अरे फॉर्म तो बहुत सारी होती हैं। अभी जो इसके अंदर एक बेसिक क्लास आएगी, जीरंड आएगा, पार्टिसिपल आएगा, वहां पर मैं आप लोगों को इस फॉर्म के बारे में अच्छे से डिस्कस करने वाला हूं। तो अभी इतना समझ लो कि वर्ब एक ऐसी चीज होती है जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे और जिसकी तीन फॉर्म होती है। तो यहां पर देखेंगे किल, किल्ड, किल्ड, ये रही वर्ब, यहां पर होगी वर्ब। ये किल करने का काम किया किसने? इस शी ने। और सब्जेक्ट कौन होता है भैया? सब्जेक्ट होता है डूअर, जो एक्शन को करे। अरे ये एक्शन हो गया, इसको करने वाला तो कोई होना चाहिए ना, वो होता है सब्जेक्ट। तो ये शी बनेगा यहां पर सब्जेक्ट, प्रोनाउन है, पर्सनल केस है। ओके, she killed, किसको मार दिया? इस हर को मार दिया। तो ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा, ये बनेगा ऑब्जेक्ट। ओके, अब मेरा क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है, ये शी मारने वाली और ये हर यहां पर मरने वाली, ये क्या दोनों ही सेम है? क्या ये शी और ये हर, क्या ये दोनों सेम है?
एक बार सोचिए, क्या ये शी और ये हर क्या दोनों ही सेम है? नहीं, यहाँ दोनों नहीं। वैसे आप इस एग्जाम्पल को देख के समझ सकते हैं कि सर यहाँ ना कुछ लोचा है, यहाँ हर जो है वो सेम नहीं है। यहाँ पर क्या है, ये मारने वाली कोई और है, मान लो ये कोई ए है और ये कोई मरने वाली कोई और है, ये बी है। अब यहाँ पर जो एक्शन इस शी ने किया वो किसी और के ऊपर किया, इसने किसी और को मार दिया। ओके, अब ऐसा हो कि ये जो ए है ये एक्शन, ये वाला मारने वाला एक्शन खुद के ऊपर कर ले, तो क्या कहेंगे हम? यानी ये शी करने वाली और ये एक्शन इसी के ऊपर होने वाला, तो उस केस में क्या लगाते हैं, आओ जरा इस एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। वही सेम एग्जांपल है, वर्ब होगी किल्ड, शी करने वाली यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया, किल्ड किसको कर दिया, उसने खुद को मार लिया। अरे भाई मारने वाली वो, होने वाला एक्शन उसके ऊपर, ये जो हर सेल्फ है वो इसी को तो रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यानी उसने खुद को मार लिया, herself, she killed herself. यहाँ है ये ऑब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट, यानी ये है Reflexive case, ये हो गया Reflexive case, यानी ये एक्शन हो गया इस शी के ऊपर। यहाँ पर ये मारने वाली और ये मरने वाली, ये दोनों ही सेम है। तो यही मैंने कहा, अगर एक्शन ऐसे चले कि ये करने वाला और इसी के ऊपर होने वाला, तो इस केस में यहाँ यू नहीं, या तो your self या your self करेंगे। अगर ही करने वाला है तो अपने ऊपर कर रहा है तो इसके लिए हिम नहीं, उसके लिए हिम सेल्फ लगाएँगे। अगर शी करने वाली है, खुद के ऊपर करने वाली, तो हर नहीं, हर सेल्फ लगाएँगे। थोड़ा इस चीज के ऊपर फोकस करना है। तो यही होता है Reflexive case. यानी एक बार फिर से डेफिनेशन को देखेंगे तो आप, आप समझ, समझ जाओगे। अगर एक एक्शन का डूअर और रिसीवर सेम है, वो पर्सन सेम है, वो चीज सेम है उस एक्शन को करने वाली, तो यहाँ पर यानी उसके ऊपर एक्शन होने वाला, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, Reflexive case यूज करेंगे। एग्जाम्पल के थ्रू हमने समझा है यहाँ पे। आगो अगले एग्जाम्पल के ऊपर चलते हैं। She he, he introduced him, यहाँ पर वर्ब क्या है, इंट्रोड्यूस है, ये हो गया हमारे सामने वर्ब। किसने किया, ही ने किया, ये हो गया सब्जेक्ट। किसको कर दिया, हिम को कर दिया। अब फिर से वही क्वेश्चन, क्या ये हिम और ये ही क्या सेम है, क्या दोनों सेम है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अरे इंट्रोड्यूस इसने किया, किसी और को इंट्रोड्यूस कर दिया। अरे ये लड़का है, किसी लड़के को इंट्रोड्यूस कर रहा है, उसके लिए तो हिम लगाएँगे ना हम। ही इंट्रोड्यूस हिम, उसने उसको इंट्रोड्यूस कर दिया। अब जब इंट्रोड्यूस कर दिया, अब मुझे क्या चाहिए, अब यहाँ पर चाहिए कि भैया इसने किसी और को नहीं खुद को इंट्रोड्यूस कर दिया, तो क्या कहेंगे? अगर वो खुद को इंट्रोड्यूस कर रहा है तो ये रहा आपके सामने, ये रही वर्ब, और ये करने वाला कौन है, ही, और अब अपने आप को कर रहा है इंट्रोड्यूस, तो हम इसके लिए लगा देंगे हिमसेल्फ। क्लियर? यहाँ पर ये इंट्रोड्यूस जो है वो इसके ऊपर हो जाएगा, इंट्रोडक्शन का काम इस ही के ऊपर हो जाएगा अगर हिमसेल्फ लगा देंगे। यानी ये एक्शन इंट्रोड्यूस का हुआ तो, अरे इंट्रोड्यूस का हुआ तो हिमसेल्फ, लेकिन हिमसेल्फ है एक Reflexive case और ये एक्शन को रिफ्लेक्ट कर देगा सब्जेक्ट के ऊपर। यानी भैया ये करने वाला और इसके ऊपर काम होने वाला, ये दोनों ही सेम है, ये चीज बता देगा यहाँ पर।
उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये Reflexive case का एक छोटा सा, छोटा सा इंट्रोडक्शन पसंद आया होगा। अभी तो कहानी लंबी चलने वाली है। ये हो गया Reflexive case. अब क्या करें, अब करेंगे क्या, आपके सामने आ गई प्रैक्टिस वन। अभी प्रैक्टिस टू भी आएगी क्योंकि उसके अंदर मैं एम्फेटिक को भी लेके आने वाला हूं। तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो पॉज करनी है और वीडियो पॉज करने के बाद आप लोगों को जहां लगता है, ये तीन सेंटेंस हैं, आपको लगता है कि यहां पर Reflexive case आना चाहिए वहां Reflexive case लगाइए। आपको लगता है कि नहीं आना चाहिए, सेंटेंस बिल्कुल सही है तो सेंटेंस ठीक कर दीजिए। ओके, पॉज करिए वीडियो को। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये सेंटेंस करने की कोशिश की होगी। तीन ही सेंटेंस है, कम ही सेंटेंस रख रहा हूं मैं। पहले सेंटेंस के ऊपर आते हैं, the camel adapts it to the climate of desert. इसका क्या मतलब हुआ, चलिए शुरुआत करते हैं अपनी वर्ब से। वर्ब क्या है यहाँ पर, अडेप्ट, ये होगी वर्ब। सर ये वाली क्या होती है वर्ब, मैंने कहा यहाँ हो जरा अडेप्ट। अडेप्ट एक, एक होता है अडॉप्ट, एक होता है अडेप्ट। ये तीन होते हैं जिसमें एक में ए लगता है, इसमें एक में ओ लगता है और एक में ई लगता है। ये तीन होते हैं। इस अडेप्ट का मतलब होता है ढालना, इस अडेप्ट का मतलब होता है ढालना, और इस अडॉप्ट का मतलब होता है, अ, गोद लेना। इस अडॉप्ट का मतलब होता है गोद लेना, और इस अडेप्ट का मतलब होता है निपुण, किसी चीज में निपुण होना। इस ये और ये जो हैं ये दोनों हैं वर्ब, ये दोनों हैं वर्ब, और ये अडेप्ट ये है एडजेक्टिव। क्लियर? तो यहां पर यहाँ पे देखेंगे अडेप्ट, यहां पर अडेप्ट का मतलब है ढालना। अब इसकी हिंदी अगर हम करके देखें तो कैमल ने ढाल दिया इट, यानी इसको किसके अकॉर्डिंग भाई, क्लाइमेट, क्लाइमेट किसके भाई, डेजर्ट के, यानी रेगिस्तान के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग इसको ढाल दिया। सेंटेंस तो हिंदी ये बनती है। अब जरा कॉमन सेंस ये लगाओ, क्या कैमल किसी को ढाल सकता है क्या? मैंने रफ कर दिया वो चीज, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने वो चीज लिख ली होगी, क्योंकि ज्यादा ही कुछ चीजें आ जाएंगी तो इसलिए मैं रफ कर देता हूँ। यार यार थोड़ी सी राइटिंग सही करते हैं अपनी। तो ये आ गया वर्ब। अब इसकी हिंदी पे आते हैं। The camel adapts it to the climate of desert. Camel ने ढाल दिया इसको रेगिस्तान के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग। क्या ऐसा हो सकता है? क्या ऊंट किसी को ढाल सकता है? क्या ये पॉसिबल है? नहीं। अरे क्या होगा, ऊंट तो अपने आप को ढालेगा ना क्लाइमेट के अकॉर्डिंग, अपने आप को ढाल लेता है वो। तो यहां पर ढालने वाला कौन है? ऊंट है। ढलने वाला कौन होगा? वो भी ऊंट होगा। एक बार आते हैं, बट फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो ये जो सेंटेंस है वो कंप्लीट कर लेते हैं, इसको ब्रेक कर लेते हैं। टू हो गया प्रीपोजिशन, क्लाइमेट हो गया इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, यानी प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। ऑफ हो गया प्रीपोजिशन, डेजर्ट हो गया इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। ओके, कैमल इस अडेप्ट का क्या बनेगा? सब्जेक्ट बनेगा। अब बात करते हैं ये इट क्या है। देखो जो कैमल है वो ढालने वाला है, खुद को ढालेगा, और खुद को ढालेगा तो यहां पर क्या आएगा? इटसेल्फ।
इट क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि कैमल किसी और को ढालना थोड़ा ना सिखाएगा। अब ये थोड़ा ना है कि कैमल ट्यूशन देने बैठ जाए कि आओ भैया जितने भी डेजर्ट में रहने वाले हैं जानवर मेरे पास आओ, एक कोचिंग सेंटर खोला है मैंने, आपको क्लाइमेट के अकॉर्डिंग ढालना सिखाएंगे। क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं। अरे भाई क्लाइमेट के अकॉर्डिंग ढालेगा भी कैमल, ढलेगा भी कैमल। तो भाई तो यहाँ पर लगाएंगे ये एक्शन इसी के ऊपर कराना है, तो इसलिए इटसेल्फ आना यहाँ जरूरी है। ये है Reflexive case, ये यूज होता है ऐसे। सेंटेंस पढ़ेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि कहाँ पर इटसेल्फ लगेगा, कहाँ पर Reflexive case लगेगा। कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनको शुरुआत से मैं समझ सकता हूं क्योंकि उन्होंने नहीं पढ़ी होती है तो उनको ये डर होता है कि हमें कैसे पता चलेगा, आपने तो पढ़ा हुआ है तो आपने तो बता दिया। अरे भाई आज आपको पता चल गया है कि इस सेंटेंस का मीनिंग यहाँ पर ये है, तो क्या आप कभी भी ऐसे सेंटेंस देखेंगे जिसके अंदर एक्शन खुद के ऊपर हो रहा है तो क्या वहां पर आप किसी और को यूज कर लोगे? वहां पर Reflexive case ही तो लगाओगे। आज आपने सीख लिया और सिखा दिया, पढ़ना सिखा दिया, यहां पर कैसे पढ़ा है आपने। अगले सेंटेंस पे आते हैं। I can't, मुझे इसको अलग करना चाहिए था बट कोई ना, I can not लिखना चाहिए था मुझे। I can't put me in danger for you as I hardly know you. एक बार जरा ब्रेक कर लेते हैं इस सेंटेंस को। कैन ये होता है मोडाल, इसको कहेंगे हेल्पिंग वर्ब। ये नोट इसके साथ लगा है, ये पुट यहाँ पर मेन वर्ब है क्योंकि हमेशा मोडाल के बाद वर्ब की बेस फॉर्म आती है, इसको ध्यान रखना है। ओके, अब यहाँ पर आओ, ये नोट इसके साथ लगा हुआ है, वैसे एक्चुअल में ये था can note, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है कैंट। ओके, तो यहाँ पर ये हेल्पिंग वर्ब है, ये पुट मेन वर्ब है, और ये नोट क्या कर रहा है, ये एक वर्ब के बारे में बता रहे हैं। और एक ऐसा वर्ड जो वर्ब के बारे में बताए, क्या कहते हैं उसे? उसे कहते हैं एडवर्ब। एक ऐसा वर्ब जो एक वर्ब के बारे में बता दे उसको कहते हैं एडवर्ब। तो यहाँ पर ये can not इतना लिख देता हूं, यहाँ पर आप समझ जाओगे, ये हो गया एडवर्ब। ओके, एक बार आते हैं मी के ऊपर आते हैं, और आई क्या होगा? आई हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट। मी पे आते हैं एक बार। इन है प्रीपोजिशन, डेंजर है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, फॉर है प्रीपोजिशन, you है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, एज है कंजंक्शन, एज है कंजंक्शन, ये दो क्लोज को जोड़ने के लिए आ रही है। अब क्लोज मैंने आप लोगों को बताया हुआ है भाई, क्लोज क्या होता है? क्लोज वो होता है जिसके अंदर सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर मिल जाए। ओके, तो यहां से लेकर ये वाला एक क्लोज है और यहां से लेकर ये एक अलग क्लोज है, क्लोज क्लोज क्या क्लोज है। ओके, तो यहां पर वर्ब क्या है? नो है, यहां पर होगी नो, यहां आ गया वर्ब। भाई इस हार्डली, ये आई क्या है? सब्जेक्ट है, किसको जानता हूं? यू को, ये हो गया ऑब्जेक्ट। ये हार्डली का मतलब होता है मुश्किल से ही, मुश्किल से ही, इसका मतलब है मैं मुश्किल से ही तुम्हें जानता हूं। तो ये किसको क्वालिफाई कर रहा है? इस वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। तो ये क्या होगा? ये होगा एडवर्ब।
ओके, तो पूरे सेंटेंस हमारे सामने ब्रेक हो चुका है, एक वर्ड बचा है अब यहाँ पर। अब इस सेंटेंस की हिंदी करते हैं। देखो सेंटेंस की हिंदी करते हैं आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर बात क्या हो रही है और यहाँ पर करेक्ट क्या कर रहे हैं आप लोगों को। I can not put me in danger for you as I hardly know you. भाई मैं अपने आप को तुम्हारे लिए मुश्किल में नहीं डाल सकता, खतरे में नहीं डाल सकता, क्योंकि मैं मुश्किल से ही तुम्हें जानता हूँ। कहने का तो मतलब यह है। तो यहाँ पर डालने वाला यानी खतरे में डालने का काम कौन करेगा? ये आई करेगा। किसको डाल दिया भाई? उसने अपने आप को डाल दिया। जब भैया एक्शन करने वाला ये आई, इस ये एक्शन होगा आई के ऊपर, तो यहाँ क्या लगाएँगे? यहाँ लगाएँगे माई सेल्फ। बहुत आसान था यहाँ पर, तो मी थोड़ा ना करेंगे। अरे भाई तुम आई अपने ऊपर कर रहे हो, I can not put me नहीं होगा, I can not put myself, मैं खुद को नहीं डाल सकता डेंजर के अंदर। ओके, सेकंड सेंटेंस हमारा खत्म होता है यहाँ पर। उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आया होगा। तो समझ में आया तो भैया लाइक लुइक कर देना इस वीडियो को। ओके, थर्ड सेंटेंस के ऊपर चलते हैं। थर्ड सेंटेंस है put you in my place and then you can understand my problems. First of all इसमें आते हैं वर्ब के ऊपर। काफी बढ़िया सेंटेंस है। वर्ब है इसके अंदर पुट, मेन वर्ब है। सर वर्ब से कैसे शुरुआत हो गई? देखो भाई वर्ब से शुरुआत ऐसे हो गई क्योंकि ये एक ऐसे टाइप का सेंटेंस है जहाँ पर वर्ब से शुरुआत हो सकती है। यानी सेंटेंस के जो टाइप मैंने आप लोगों को करवाए थे, there are five types of sentences, पाँच प्रकार के सेंटेंसेस होते हैं। याद करिए मैंने ये अलग से करवाया हुआ है आप लोगों को, तभी तो कह रहा हूं ये जो वीडियोस जो आ रही हैं, जो लेक्चर जो आ रहे हैं, वो बेस हैं इससे पिछली वाली वीडियोस के ऊपर, क्योंकि वो वहां पर मैंने बेसिक करवाया हुआ है, एक तरीके से नींव मैंने वहां रखी हुई है, ताकि बच्चा यहाँ पर आए तो ये चीजें मुझसे ना पूछे सर यहाँ पर पुट कैसे वर्ब हो गई। अभी कुछ चीजें और आने वाली हैं। ओके ओके, यहाँ पर पुट रखते हैं, यू यहाँ पर रखते हैं एक बार, इन योगी प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। यहाँ हो गया आपके सामने ऑब्जेक्ट। माई इसके ऊपर अधिकार जताने वाला हो गया पोसेसिव एडजेक्टिव। एंड then इसका मतलब होता है और तब, ये दोनों एक ही कंजंक्शन में कंसीडर की जाएँगी। एंड then और तब, इसका मत यहाँ पर होगी कंजंक्शन, दो क्लोज यहाँ पर जोड़ रहे हैं, ठीक है, एक ये रहा क्लोज पुट से लेकर यहाँ से यहाँ तक, और इसके बाद एक ये रहा क्लोज, और क्लोज में क्या होना चाहिए, एक सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर होता ही होता है। तो यहाँ देखें ये रहा कैन, हेल्पिंग वर्ब है, अंडरस्टैंड यहाँ पर मेन वर्ब है। भाई you can understand my problems, तुम समझ सकते हो मेरी प्रॉब्लम्स को। तो यहाँ पर समझने का काम कौन करेगा, ये यू करेगा। तो यहाँ पर यू क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। अब क्या समझ सकते हो, प्रॉब्लम समझ सकते हो, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट। किसकी प्रॉब्लम, मेरी प्रॉब्लम। तो एक ऐसा वर्ड जो एक नाउन या प्रोनाउन के बारे में बता दे, व्हाट वी से दैट, हम उसे कहेंगे बोलो एडजेक्टिव। आप तो बोल कैसे सकते हो, पोसेसिव एडजेक्ट, पोसेसिव एडजेक्टिव कहा जाता है इसको। क्लियर? कभी-कभी मैं भी भावनाओं में बह जाता हूँ, पूछने लग जाता हूँ, कहो बोलो। ओके, पूरा सेंटेंस ब्रेक हो चुका है, सिर्फ एक वर्ड रह गया, कुछ और भी चीजें इसके अंदर रह गई हैं। मैंने आप लोगों को एक बात बार-बार बोली है कि देखो जब भी सब्जेक्ट आएगा उसके लिए वर्ब हंड्रेड परसेंट आएगी, या वाइस वर्सा, इसके बाद उल्टी भी बात बोल सकता हूँ कि जब भी वर्ब आएगा उसके लिए सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। ओके, तो यहाँ देखेंगे, यहाँ पर ये मेन वर्ब आई, इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ है? सर आपने तो कहा था सब्जेक्ट है। मुझे लगता है कि बच्चे ने जितना मैंने पढ़ाया हुआ है, जितना मेरा एक्सपीरियंस है, बच्चा ये, ये बैठा ना you, sir you है यहाँ पे ऑब्जेक्ट। अरे भैया यू कैसे हो गया, यू बाद में कैसे रख रहे हो तुम, पहले लेके आओ यू को अगर तुम्हें रखना है तो, समझ रहे हो, यहाँ लेके आओ। तो यहाँ तो है नहीं सर, तो सर एक काम करो ना, इसको यहाँ पर रख दो ना, ये दिक्कत हो सकती है। मैंने कहा एक सेंटेंस, एक पूरा काम करो ना, पूरा सेंटेंस मिटा के दूसरा ही लिख दो अगर ठीक करना ही है तो। अरे यहाँ जो ये जो सेंटेंस है वो है इंपेरेटिव, याद आया इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस की शुरुआत किससे होती है? वर्ब की बेस फॉर्म से। याद आया, इंपेरेटिव सेंटेंस है ये। इंपेरेटिव सेंटेंस में शुरुआत होती है वर्ब की बेस फॉर्म से, और इंपेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन होता है? इंपेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट होता है यू। भैया यू ही क्यों होता है? अभी करवाया है ना आपके सामने, तीन परसेंट करके आया हूं मैं। ये बात बोलोगे किसको? Put you in my place and then you, and then you can understand my problems. भाई तुम अपनी जगह मेरी जगह रख के देखो, तब समझोगे मेरी प्रॉब्लम्स को। इसकी हिंदी तो ये है। इससे ये पता चला कि आप बात बोल रहे हो, फॉर एग्जाम्पल कि भाई आपको कोई बंदा मिलता है, ये ए बंदा रहा, ये बी बन, बी है, ओके, इस बी ने इसको कहा अरे आपका काम बड़ा आसान है, आप तो नौ बजे आते हो और पाँच बजे आसानी से चले जाते हो, और ये बात बोल दी और इस, इस ए को ये बात बुरी लगी, इसने ए ने अब इसको जवाब दिया अरे तुम मेरी प्रॉब्लम्स को समझोगे जब तुम अपने आप को मेरी जगह रख के देखोगे। क्लियर? अब ये बात अगर मैं बोल रहा हूं सामने वाले को, भाई तुम मेरे, तुम्हें लगता है कि पढ़ाना आसान है और तुम्हें लगता है कि रटाया रटाया चीज है, तो मैं ये बात बोलूंगा उसको कि भाई तुम मेरी जगह पे रख के देखो अपने आप को, and then you can understand my problems, तब समझोगे मेरी प्रॉब्लम्स को। क्लियर? तो यहां पर ये यू जो है ये सब्जेक्ट नहीं है, इसका सब्जेक्ट कहाँ है? इसका सब्जेक्ट you ही है, लेकिन वो हिडन है, क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस में हिडन सब्जेक्ट होता, सब्जेक्ट जो है वो हिडन होता है, और वो हिडन सब्जेक्ट कौन होता है? वो यू होता है। क्लियर? अब यहां पर ऐसे बोला है आपने, you put, you put you in my place and then you can understand my problems. अरे भाई तुम एक बात बताओ, ये रहा यू उस एक्शन को करने वाला, पुट कौन करेगा, डालेगा कौन उस, अपने आप को अब तुम्हारी जगह पे कौन रखेगा अपने आप को जगह पे, ये यू रखेगा, और अपने आप के, अपने आप को रखेगा तो ये यू तो आएगा नहीं, किसको आएगा भाई, ये your self आएगा। क्लियर? तो यहां क्या आना था, you put your self.
अगर एक बंदे को बोल रहे हो तो your self, अगर बहुत सारों को बोल रहे हो तो your self. Clear? तो ये है Reflexive case. क्या होता है एक बार फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। देखिए रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। If a doer and a receiver of an action is the same person or thing, अगर किसी एक्शन का डूअर और रिसीवर सेम है, किसी एक्शन का डूअर और रिसीवर सेम है, तो उस पर्सन को, उस चीज को आपको लिखना है Reflexive case के अंदर, और Reflexive case यहां पर लिखे हुए हैं। क्लियर? तो ये है आपका Reflexive case. Reflexive case के अंदर एक्शन जो है वो सब्जेक्ट के ऊपर हो जाता है, अगर सब्जेक्ट वही सेम है करने वाला तो। अब ये नहीं है we killed himself, ये नहीं होगा, we killed my self, ये नहीं होगा। अरे भाई ये कर रहा है, अपने ऊपर कर रहा है, तो इसके लिए यही आएगा we killed our self, ये किसी और के लिए नहीं आएगा। ओके, अब आओ एक और टाइप के ऊपर चलते हैं। हमने Reflexive कर लिया है, एक बार जरा यहां पर आ जाते हैं। हमने क्या कर लिया है, हमने Reflexive कंप्लीट कर लिया है और अब हम एम्फेटिक के ऊपर चल रहे हैं। एम्फेटिक क्या होता है? एम्फेटिक का मतलब होता है स्ट्रेस डालना, स्ट्रेस यानी जोर लाना, जोर लगाना या जोर डालना, किसी के ऊपर दबाव डालना, ये होता है। ओके, Emphatic pronoun यहां पर आप देखेंगे तो इसकी परिभाषा, इसकी डेफिनेशन क्या लिखी हुई है। It is used to emphasize that the action was done by the subject himself. क्या कह रहा है ये? कह रहा है कि आप इसके अंदर एम्फसाइज करोगे कि, एम्फसाइज का मतलब यहां पर आप स्ट्रेस डालोगे, दबाव दोगे। क्या दबाव दोगे कि जो एक्शन किया है वो खुद सब्जेक्ट ने किया है, किसी और ने नहीं किया। जैसे I killed, I killed you, मैंने तुम्हें मार दिया। अब भाई ये किल करने का काम किया किसने? इस यू आई ने किया। तो यहां पर मुझे एम्फसाइज करके बोलना है कि भाई मैंने खुद, मैंने खुद मारा उसे, तो आई my self killed you, तो यहां पर आएगा my self. अभी बहुत बढ़िया से करेंगे इस चीज को, एक एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल समझाया मैंने। अब सबसे पहले तो टेबल पे आपका ध्यान गया होगा कि सर ये तो वही है, अभी थोड़ी देर पहले करके आए हैं, Reflexive चक्कर क्या है, आपने गलत गलत तो नहीं लिख दिया, गलतियां बहुत कर रहे हो आजकल आप इसमें वीडियो के अंदर। मैंने कहा ऐसा नहीं है, एम्फेटिक और Reflexive दोनों ही सेम लिखे जाते हैं, बट फंक्शन इनके अलग अलग हैं। फिर से एम्फेटिक और Reflexive दोनों ही सेम लिखे जाते हैं, लेकिन इनके एक्शन जो है वो अलग अलग हैं। कैसे भाई, देखो जरा, आई सब्जेक्ट है, ये फिर से मैं बता रहा हूं, इसका Emphatic case जो है वो my self है, सेम वही है, अभी थोड़ी देर में समझाने वाला हूं। We subject है, इसका Emphatic case क्या है, our selves है। You subject है, इसका Emphatic case क्या है, your self या your selves है। ही सब्जेक्ट केस है, इसका Reflexive case, ओ Emphatic Case क्या है, हिमसेल्फ है। She subject के सब्जेक्टिव केस है, इसका Emphatic Case क्या है, हर सेल्फ है। इट सब्जेक्टिव केस है, इसका Emphatic Case क्या है, इटसेल्फ है। दे सब्जेक्टिव केस है, इसका Emphatic Case क्या है, देमसेल्फ है। अभी आते हैं इस चीज के ऊपर, कहाँ कैसे यूज करते हैं, कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, एवरीथिंग, हर चीज अच्छे से बारीकी से विद लॉजिकल इन चीजों को सीखेंगे। कोई रट्टाफिकेशन नहीं होगा, कोई रूल नहीं होंगे, आपको बकायदा वो कॉन्सेप्ट सिखाए जाएँगे ताकि आप लोगों को लॉन्ग टाइम तक ये चीजें याद रहें। देखिए ब्रेक करने का जो पीछे का मकसद है वो ये है कि आप लोगों को काफी टाइम तक वो चीजें याद रहें। अगर आपने रूल रख, रट रखे होंगे तो कुछ डेफिनेटली वो कुछ टाइम के लिए, शॉर्ट टाइम के लिए वो आपको याद रहते हैं, ज्यादा टाइम के लिए वो याद नहीं रहते। ओके, पहला सेंटेंस देखेंगे, एम्फेटिक का ही हम करने वाले हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा है Reflexive और Reflexive और एम्फेटिक दोनों ही सेम होते हैं। अभी जाना मत, ये जो टेप, ये जो मैंने लिखा है इसके ऊपर अभी मत फोकस करना, आप इस पे ही फोकस करें एक बार। ओके, ये क्या है, यहां लिखा है आई सो माई सेल्फ, मैंने देखा खुद को। भाई आप शीशे के सामने खड़े हो जाओगे तो कौन दिखेगा आपको शीशे में? आप खुद दिखोगे आप शीशे में। तो देखने वाले भी आप और दिखने वाले भी आप। तो इसमें क्या है, ये हो गया सो होगी मेन वर्ब, और किसने देखा, आई ने देखा, तो आई हो गया सब्जेक्ट। अरे किसको देख लिया, अरे अपनी सुंदर शक्ल को देख लिया। तो यहां पर क्या हो गया, ये माई सेल्फ हो गया ऑब्जेक्ट, आपको खुद को देख लिया। ये यहां पर, यहां पर ये Reflexive case है, यहां पर ये एक्शन अपने ऊपर हो गया Reflexive case, ये रिफ्लेक्टिव केस है। आओ जरा आपको मिलाते हैं किससे, Emphatic Case से। एक बार एक मिनट के लिए इसको भूल जाओ जरा, आप जरा एक, एक मिनट में सारा रफ ना हो जाए। ओके, आप एक बार इस माई सेल्फ को भूल जाओ कि माई सेल्फ यहां लिखा भी हुआ। सिंपल सेंटेंस करते हैं, यहां लिख लेता हूं I saw you, I saw you. Okay, suppose आपका एक दोस्त है, दोस्त यहां लिख देता हूं, आपका एक दोस्त है और आपने, आपने इससे पूछा अरे यार मूवी देखने चलेगा क्या? दोस्त ने तो मना कर दिया, कहता नहीं यार मैं तो नहीं जा रहा क्योंकि मुझे काम है। लेकिन आपका कोई चांस ऐसे, मतलब बाई चांस आप थिएटर के आगे से निकले और आपका दोस्त तो वहां खड़ा था, आपका दोस्त वहां खड़ा था और ये तो कह रहा था मेरे को, मुझे कोई काम है, लेकिन आपको पता चल गया भाई ये मूवी देख के आया है। और अब आप उससे क्या कह रहे हो, यार मैंने देखा तुम्हें वहां पर, मैंने देखा तुम्हें वहां पर। तो आपका दोस्त कहता है अरे नहीं नहीं यार तुमने किसी और को देखा होगा, मैं नहीं हूं, या फिर किसी और ने तुझे ऐसी बात बताई होगी। नहीं, फिर आप कहोगे अरे पा-, क्या बात कर रहे हो यार, मैंने खुद, मैंने खुद देखा है तुम्हें। तो आप अपने ऊपर एम्फसाइज कर रहे हो। ये होगी वर्ब, इसको देखने वाला आई सब्जेक्ट हो गया, और सो किसको देखा, तुम्हें देखा, तो यहां पर हो गया ऑब्जेक्ट। अब आप अपने ऊपर एम्फसाइज करके देख रहे हो, अरे छोड़ यार कोई और देखता तो वो कहता कि भाई मैंने उसको देखा तो मैं ना मानता, लेकिन मैं खुद देखा है तुझे, मैं खुद देखने वाला हूं, एम्फसाइज कर रहे हो अपने ऊपर। तो ये आ गया आपके सामने एम्फेटिक के, Emphatic Case.
ये हो गया आपके सामने Emphatic Case, क्लियर हुआ? सर ये क्या है यहाँ पे? Emphatic Case है। आपने, मैंने एक बात बार बार मैं बोलता आ रहा हूं, मैं आपको एक बात मैंने बोली थी कि कभी भी दो प्रोनाउन एक साथ नहीं आ सकते विदाउट एनी कंजंक्शन। कंजंक्शन लगाओ, प्रोनाउन लगाओ यार, कोई रूल है यहाँ पे? दो नाउन एक साथ नहीं आ सकते। सर यहाँ पर आपने ये एक प्रोनाउन यहाँ पे लिखा, एक ये प्रोनाउन यहाँ पे लिखा, ये दो प्रोनाउन आपने एक साथ कैसे लगा दिए? मैंने कहा इसलिए लगा दिए क्योंकि देखिए अगर मैं यहाँ कहूं Ram, Ram Shyam saw you, Ram Shyam ने देखा तुम्हें, तो यहां पर इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट बनने की कोशिश कौन करेगा? ये राम भी कोशिश, ये श्याम भी बनेगा और राम भी बनने की कोशिश करेगा, ये दोनों बनने की कोशिश करेंगे इसके लिए। या तो ऐसे करो Ram and Shyam saw you, ये तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप लोगों ने कोई कंजंक्शन नहीं लगा रखी है तो इस, इस वर्ब के लिए तो दोनों ही, दोनों ही सब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे। इस कंडीशन में ये चीजें गलत हो जाती हैं, इसलिए कहता हूं कि दो नाउन एक साथ नहीं आ सकते। लेकिन जरा एक चीज बताओ, यहां पर ये जो सो वर्ब है इसके लिए सब्जेक्ट बनने की कोशिश कर कौन रहा है? ये माई सेल्फ कोशिश कर रहा है, ये आई कोशिश कर रहा है? भाई ये आई ही कोशिश कर रहा है, यही बनेगा यहां पर। माई सेल्फ तो इसके ऊपर एम्फसाइज कर रहा है, इसके ऊपर स्ट्रेस डाल रहा है। और एक ऐसा वर्ड जो प्रोनाउन या नाउन के बारे में बता दे, जो एक नाउन और प्रोनाउन के बारे में बता दे, वो क्या कहलाता है? वो एडजेक्टिव कहलाता है। तो ये एडजेक्टिव नहीं है, ये काम एडजेक्टिव वाले कर रहे हैं, ये एडजेक्टिव नहीं है, ये काम एडजेक्टिव वाले कर रहा है। आई माई सेल्फ सो यू, इस माई सेल्फ को हम Emphatic Pronoun कहेंगे और यहां पर इसका काम क्या है? इस सब्जेक्ट के ऊपर एम्फसाइज करना, स्ट्रेस डालना, इसके ऊपर दबाव देना, मैंने खुद दिया, जोर दे के बात करना। अब यहां पर एक और सेंटेंस है, आई सो यू माई सेल्फ, ये सो क्या है? मेन वर्ब है। यू क्या है? सब्जेक्ट, ये आई क्या है? सब्जेक्ट है। यू क्या है? ऑब्जेक्ट। मैंने देखा तुम्हें खुद, ये क्या है? ये है आपके सामने, अरे एम्फेटिक, ये है एम्फेटिक, Emphatic Pronoun. यहां पर ये जो स्ट्रेस डाल रहा है, अब ये स्ट्रेस किसके ऊपर डाल रहा है, अब यहां पर बात आती है। ये काफी बढ़िया चीज है। इस माई सेल्फ ने तो डाल दिया यहां पर आई के ऊपर। देखिए एडजेक्टिव का मैं बेसिक करवा चुका हूं। एडजेक्टिव के बेसिक में मैंने आप लोगों को बताया था कि एडजेक्टिव की पोजीशन क्या होती है। एडजेक्टिव की पोजीशन होती है एक तो नाउन के जस्ट पहले, और एक एडजेक्टिव की पोजीशन होती है एक नाउन के जस्ट बाद। यहां पर आप देख रहे हो एक तरीके की जस्ट बाद में देख रहे हो, मैंने ये करवाया नहीं है ये वाला कॉन्सेप्ट। और एक एडजेक्टिव की पोजीशन होती है नाउन या प्रोनाउन आएंगे, बीच में बी की फॉर्म आएगी और लिंकिंग वर्ब आएगी, तो वहां पर ये एडजेक्टिव आ सकते हैं। क्लियर? यहाँ पे लिंकिंग वर्ब आएगी और यहां पर एडजेक्टिव आ सकते हैं। तो यहां पर जरा देखा तो यहां पर तो एक पोजीशन तो बिल्कुल सही है, नाउन प्रोनाउन है, प्रोनाउन के बाद एक ऐसा वर्ड लिखा हुआ है जो उसके ऊपर उसके ऊपर दबाव डाल रहा है, कुछ भी बता रहा है, तो उसको हमने एडजेक्टिव कह दिया। इसके ऊपर डिटेल से करेंगे हम इस चीज के ऊपर कि भी कब नाउन या प्रोनाउन के बाद एडजेक्टिव जस्ट उसके बाद आ सकता है, कैसी कंडीशन होती है, वो हम जब एडजेक्टिव पे जाएंगे वहां सीखेंगे इसको।
यहां पर आते हैं इस चीज के ऊपर, I saw you myself, ये क्या है? यहां पर ये you subject हो गया, ओ you object हो गया, सो मेन वर्ब हो गया, आई सब्जेक्ट हो गया, ये माई सेल्फ क्या है? ये माई सेल्फ क्या कर रहा है, किसके ऊपर एम्फेसाइज कर रहा है? क्या अब इसको एडजेक्टिव बोल देंगे क्या? ऊपर तो एडजेक्टिव बोल दिया था, नहीं, यहां पर इसको एडजेक्टिव नहीं बोलेंगे, यहां पर हम इसको बोलेंगे, इसको काट रहा हूं, एडवर्ब। अरे क्यों एडवर्ब? मैंने कहा एडवर्ब इसलिए बोलेंगे, ये सौ के ऊपर क्वालिफाई कर रहा है, सौ को क्वालिफाई कर रहा है, सौ के ऊपर एम्फेसाइज डाला है। मैंने देखा तुम्हें खुद, ये देखने को क्वालिफाई कर रहा है। अगर लॉजिकल इसको समझें तो लॉजिकल में देखो नाउन और प्रोनाउन के जस्ट बाद एडजेक्टिव आ सकते हैं, उसके जस्ट पहले एडजेक्टिव आ सकते हैं, अगर बी की फॉर्म हो तो वहां पर एडजेक्टिव आ सकते हैं, उसके बाद एडजेक्टिव आ सकते हैं, लेकिन ये तीनों ही पोजीशन पे नहीं है, तो मेरे पास इसको एडजेक्टिव बनाने का तो कोई चांस बनता ही नहीं है। तो बच्चा एडवर्ब ले दे के एडवर्ब ही बोलूंगा इसको तो मैं, क्लियर? ये हो गया यहां पर एडवर्ब। अब एक और चीज, आपने जब इंट्रोडक्शन दिया होगा, एक बार Reflexive case के बारे में बता देता हूं। जब आपने इंट्रोडक्शन दिया होगा तो एक बार काफी लोग जो हैं अंग्रेज बनने के चक्कर में ऐसे बोलते हैं माई सेल्फ is Raman, मेरा नाम रमन है। तो यहां पर आप जरा देखेंगे इज यहां पर मेन वर्ब होगी, रमन यहां पर क्या होगा, बी की फॉर्म है ये मेन वर्ब, रमन यहां पर हो गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जो सब्जेक्ट के बारे में बताएगा। ओके, एक चीज बताओ, ये क्या है यहां पर? इस वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए, इस वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए, तो ये माई सेल्फ इसका सब्जेक्ट बनने की कोशिश करेगा? अरे करेगा नहीं करेगा। और माई सेल्फ यहां पर है क्या? या तो ये यहां पर Reflexive case है, यहां पर यहां पर Reflexive case है, या फिर यहां पर ये Emphatic case है, दोनों में से कोई एक होगा। भाई Emphatic case हो नहीं सकता क्योंकि एम्फेटिक का जो काम होता है वो नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई, मतलब उनके ऊपर एम्फेसाइज करने के लिए आता है, तो एम्फेटिक वैसे भी हटा देते हैं। तो बच्चा Reflexive case, ये Reflexive case है। मैंने कहा Reflexive case करता क्या है? Reflexive case रिफ्लेक्ट करता है एक्शन को। एक तो यहां पर एक्शन हो नहीं रहा भाई, सीधी सी बात है, एक तो यहां पर एक्शन हो नहीं रहा, तो ये रिफ्लेक्ट क्लियर, इसमें गलती है, इसमें गलती मैं क्या बताऊंगा, जो बोल जो बच्चे बोलते हैं ज्यादा अंग्रेज बनने के चक्कर में, वो गलतियां क्या करते हैं आपको गलती बताने वाला हूं। एक तो यहां पर ये Reflexive case इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि यहां पर एक्शन हो नहीं रहा, और क्योंकि Reflexive case तभी आता है जहां पर रिफ्लेक्ट हो रहा होता है एक्शन। दूसरी चीज, Reflexive case जो है वो हमेशा हमेशा ऑब्जेक्ट ही बनेगा, क्योंकि एक्शन को रिफ्लेक्ट करेगा ना, अपने ऊपर लेकर रिसीव करके वापस सब्जेक्ट की तरफ भेज देगा ये। तो यहां पर ये जो एक्शन है वो रिफ्लेक्ट करने का काम करवाता है ये Reflexive case, तो यहां पर आपको इसको सब्जेक्ट कैसे लिख सकते हो? तो यानी यहां पर आपको इसको क्या करना था, my name, my name is Raman, ये बोलना था। कभी भी माई सेल्फ से सेंटेंस की शुरुआत मत करें, वो गलत होगा, क्योंकि वहां पर Reflexive case आप लगाने की कोशिश करेंगे शुरुआत में, आप रिफ्लेक्ट क्या करवा रहे हो यार, और Reflexive case जब भी यूज कर रहे हो वो ऑब्जेक्ट के तौर पर आता है, वो एक्शन को रिफ्लेक्ट करेगा, ना कि खुद सब्जेक्ट बन के बैठ जाएगा। एक्शन को रिफ्लेक्ट कौन करेगा फिर भाई?
क्लियर? अब आते हैं सर हमें कैसे पता चलेगा कब कहां Reflexive case लगा हुआ है, कब कहां पर Emphatic case लगा हुआ है। तो यहां पर लिखा है ना मैंने आपकी हेल्प के लिए, ये Reflexive case के लिए, ये Emphatic case के लिए। Reflexive case में डूअर और रिसीवर दोनों सेम होते हैं, लेकिन Emphatic case में डूअर और रिसीवर सेम नहीं होते। यहां देखा ना आपने, आई माई सेल्फ यू, अरे भैया देखने वाले आप और दिखने वाला तो यू है, तो इसलिए डूअर और रिसीवर दोनों सेम नहीं होते। पोजीशन देखो जरा, इसकी पोजीशन हमेशा मेन वर्ब के बाद होगी, इसकी पोजीशन हमेशा मेन वर्ब के बाद होगी। ओके, एम्फेटिक की पोजीशन कहां होगी? एम्फेटिक की position main verb, before main verb, before main verb ये रही मेन वर्ब के पहले, और after the object, after the object ये रही ऑब्जेक्ट के। और ऑब्जेक्ट भी कब, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है वहां पे रखेंगे, अरे ऑब्जेक्ट छोटा हो वहां रखना होता है, यहां पर छोटा। अब इसके बाद कुछ और अगने आपने को सेंटेंस रख दिया यहां पर, उसके लास्ट में अगर माई सेल्फ रख रहे हो तो एम्बिग्विटी आ जाती है, मतलब अस्पष्टता आ जाती है कि माई सेल्फ लगा किसके लिए है। तो ज्यादातर इसकी बेस्ट पोजीशन रहती है before main verb, main verb से पहले। और अगर आपको मेन वर्ब के बाद रखना ही है तो ऑब्जेक्ट के बाद तब रखें जब ऑब्जेक्ट एक दो वर्ड का हो। ये एक ही वर्ड था इसलिए रख दिया, यहां पर सही हो गया, ये हो गया Emphatic case. क्लियर? आओ जरा, ये है प्रैक्टिस नंबर टू। अभी हमने प्रैक्टिस नंबर वन कर ली जिसके अंदर हमने Reflexive case देख लिया। ये Reflexive case और Emphatic case दोनों मैंने करवा दिए हैं। अब इसमें दोनों के ही एरर आप लोगों को मिलने वाले हैं। अगर आप लोगों को समझ में आया है तो एक बार वीडियो पॉज करिए और करने की कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूं एक ट्राई तो आपने खुद किया होगा। अगर देखिए, अगर आप लोगों को कोई चीज सीखनी है तो वो चीज आप लोगों को खुद करनी होगी। जब तक आपका पेन नहीं चलेगा, जब तक आप लिखेंगे नहीं, तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। ये हकीकत है, ये खुद मैंने फील किया हुआ है, अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं कि चीजें जो है वो माइंड में तभी रहती हैं जब आपने उसको लिखा होता है, उसको रिवाइज किया होता है। केवल सुनने से वो चीजें नहीं होती। ज्यादा भाषण नहीं देते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लेंथी हो जाएगी। तो एक बार आते हैं इसके ऊपर। पहला सेंटेंस है the wood cutter cut himself all the trees. आओ जरा इसमें क्या करें, वर्ब, वर्ब क्या है इसके अंदर, ब्रेक करेंगे सबसे पहले। वर्ब है इसके अंदर कट, ये हो गई वर्ब। तीन, ये जो वर्ब होती है इसकी फॉर्म तीन होती है, कट कट, ये सेम चलती है कट, तो ये होगी वर्ब। वुड कटर ने कट कर लिया, अभी बात करेंगे किसको कट कर लिया। कट हो गया यहाँ पे, वुड कटर कट करने वाला हो गया, तो यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, the article हो गया। ये देखिए आर्टिकल मैं लिख नहीं रहा हूँ, ये तीन आर्टिकल होते हैं, उम्मीद करता हूँ इतनी तो आप लोगों को पता होगा, ए एंड the तीन आर्टिकल होते हैं। वो अलग बात है कि कब कौन सा लगता है, वो एक अलग टॉपिक आता है, उसके अंदर हम बात करेंगे। The wood cutter cut himself all the trees. अब सबसे पहले बच्चे के दिमाग में आएगा कि सर ये हिमसेल्फ जो है आप इसको ऑब्जेक्ट बनाओ कि वुड कटर ने अपने आप को काट लिया, ये Reflexive case है।
ओके, मान ली भाई आपकी बात, बट एक बात बताओ मुझे, ऑल द ट्रीज ये क्या है? आप इसको क्या बनाओगे? ये ट्रीज जो है ये तो नाउन है, ऑल इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव आया हुआ, आर्टिकल आया हुआ है, लेकिन ये नाउन, नाउन काम क्या कर रहा है? नाउन के भैया पाँच काम होते हैं, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना, ये पाँच काम करता है नाउन। आपने नाउन लगा तो दिया, इसका काम तो दो, सब्जेक्ट दे सकते हो भाई? नहीं। क्या सर एक सेंटेंस में दो सब्जेक्ट नहीं आ सकते? बेशक आ सकते हैं, दो या तीन चार मर्जी, जितने मर्जी लगाओ सब्जेक्ट, लेकिन सब्जेक्ट के साथ वर्ब का पेयर तो चाहिए अपने को, वो नहीं। ऑब्जेक्ट, भैया ऑब्जेक्ट तो आप दे चुके हैं ना, ये रहा ऑब्जेक्ट। क्या सर एक सेंटेंस में दो ऑब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक लगाओ दो ऑब्जेक्ट, क्या तीन चार जितने मर्जी हैं उतने मर्जी ऑब्जेक्ट लगाओ, लेकिन दो ऑब्जेक्ट को जोड़ने के लिए क्या चाहिए? कंजंक्शन चाहिए, वो भी नहीं है यहाँ पे। कहाँ है कंजंक्शन? ये तो एडजेक्टिव है, आर्टिकल है, कहाँ है कंजंक्शन? तो ऑब्जेक्ट भी नहीं है। प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, अरे प्रीपोजिशन कहाँ है? यहाँ कहीं भी प्रीपोजिशन नहीं है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तब आता है जब बी की फॉर्म, बी की फॉर्म जब मेन वर्ब बनती है। कहाँ है बी की फॉर्म? कहाँ है बी की फॉर्म यहाँ पर? तो बी की फॉर्म भी नहीं है, तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी नहीं। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, भैया ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तब कहेंगे जब वहाँ पर ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट दोनों सेम होते हैं। एक तरीके से मैंने पढ़ाया नहीं है तो इसको काटो ना यार, अभी माथा पच्चीस में नहीं करेंगे, क्योंकि अभी आप उस दौर पे नहीं पहुंचोगे कि इस ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को समझो। तो ये समझो मैंने ये पढ़ाया नहीं है तो अभी आपके सिलेबस में भी है नहीं, सिलेबस में है, अभी इसको बाहर समझो एक बार। तो पाँचों काम में से कुछ नहीं कर रहा, तो ये कर क्या रहा है यहाँ पे, क्यों रखा है ये? देखो पढ़ते ही आपको पता चल गया होगा ये ट्री जो है यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनेगा, बट मैं बारीकी से आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि ये जो हिमसेल्फ है यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बन क्यों नहीं सकता, ये रीजन हमें जानना है। अब जानना हमें ये रीजन है कि क्यों नहीं बन सकता, तो इसके लिए हमें ये जानना है कि ये क्यों बनाया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पर ये देखा पाँच काम में से कुछ नहीं कर रहा, तो इसको तो कुछ ना कुछ काम कर देना पड़ेगा। अगर देखिए यहाँ पर फुल स्टॉप होता, यहाँ पर फुल स्टॉप होता तो मैं कहता कि भैया सेंटेंस बिल्कुल सही है, the wood cutter cut himself, बेशक वुड कटर खुद को काट सकता है, घर से परेशान हो, काम नहीं चल रहा हो बंदे का, काट लिया हो, मार लिया अपने आप को, परेशान था, क्लियर। लेकिन यहाँ पर फुल स्टॉप नहीं लगा है तो इसका मतलब सेंटेंस और भी है। सेंटेंस का मीनिंग क्या था? इसका एक बेटर ऑप्शन हमारे सामने है, बेटर एक मीनिंग हमारे सामने है, the wood cutter cut all the trees. भैया वुड कटर ने सारे ट्रीज काट लिए, अब सारे ट्रीज काट लिए, ये एक बेटर ऑप्शन है, बेटर मीनिंग है हमारे सामने। तो यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को, इसको नहीं बनाएँगे कट का ऑब्जेक्ट, हम कट का ऑब्जेक्ट बनाएँगे इस ट्रीज को। इस तो भाई सर इसका क्या करें, तो इसका क्या करें, या तो एक काम करो इसको उठा के रख दो यहाँ पर, the wood cutter himself cut all the trees, चल जाएगा, बिल्कुल सही है, वुड कटर ने खुद काट लिए सारे ट्रीज, खुद काटे सारे के सारे पेड़। या, या तो इसको उठा के रख दो यहाँ पर himself, the wood cutter cut all the trees himself. यहाँ पर छोटा सा ऑब्जेक्ट है, एक दो वर्ड का ही है, देखा जाए तो ऑल द ट्रीज, ये तीन ही वर्ड आए हुए हैं, तो इसके बाद बाद में चल जाएगा, आप समझ जाओगे वुड कटर ने काटे सारे पेड़ खुद। क्लियर। तो यहाँ पर हिमसेल्फ की पोजीशन या तो आप यहाँ पर रखेंगे या तो आप यहाँ पर रखेंगे, लेकिन यहाँ नहीं रखेंगे, यहाँ रखेंगे तो मीनिंग गड़बड़ आ गया। Okay, next sentence, Roshni prepared very well for the exam. इसमें वर्ब क्या है? प्रिपेयर्ड। प्रिपेयर्ड होगी वर्ब। ये कर कौन रहा है? रोशनी कर रही है प्रिपेयर करने का काम, तो रोशनी होगी सब्जेक्ट। हर सेल्फ के ऊपर आते हैं जरा, वेरी वेल के ऊपर भी आते हैं, वेरी वेल। फॉर क्या है? फॉर है प्रीपोजिशन। एग्जाम क्या है? एग्जाम है प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। ओके, द आर्टिकल है। अब आते हैं इनके ऊपर, वेरी और वेल। भैया प्रिपेयर कैसे किया? वेल प्रिपेयर किया, बहुत बढ़िया प्रिपेयर किया, तो ये हो गया एडवर्ब। कितना वेल भाई, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज्यादा वेल कर लिया, तो ये हो गया एडवर्ब। एक और एडवर्ब, एक ऐसा वर्ड जो वर्ब के बारे में बताए, एक ऐसा वर्ड जो एडवर्ब के बारे में बताए, वो कौन होता है? एडवर्ब। भैया ये तीन काम करता है। I, I have already told you कि एडवर्ब तीन काम करता है। कौन सी? एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है, एडवर्ब को क्वालिफाई करता है और वर्ब को क्वालिफाई करता है। ये तीन काम करता है। तो देखें आपने कि यहाँ पर खुद को क्वालिफाई कर रहा है, यहाँ पे ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है यहाँ पे, तो ये एडवर्ब हो गया। ये हर सेल्फ क्या है? रोशनी ने प्रिपेयर कर लिया खुद को एग्जाम के लिए। बताओ भैया क्या हो सकता है, क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि रोशनी प्रिपेयर करे अपने आप को? बेशक हो सकता है। अरे आप अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हो एग्जाम के लिए तो आप कर तो रहे हो। You prepared yourself, you prepared yourself for the exam. आप अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हो तो यू आ गया ना वहाँ पे, योरसेल्फ लगा दिया। तो रोशनी भी तो अपने आप को प्रिपेयर कर सकती है, थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन के लिए हर सेल्फ लगाएँगे, फीमेल है तो फीमेल के लिए हर सेल्फ आ गया यहाँ पे। तो यहाँ पर अपने आप को प्रिपेयर कर सकती है, ये पॉसिबल हो सकता है, ये सेंटेंस है, no error. Okay, third sentence को देखते हैं। I paid the due rent to you when I came to Delhi. Pay, paid, paid या होगी मेन वर्ब। ये पे करने का काम किया किसने? इस सब्जेक्ट ने किया। द आर्टिकल है, ये ड्यू रेंट अभी करते हैं। टू प्रीपोजिशन है, यू इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, when conjunction है, दो क्लोज को जोड़ रही हैं, ये क्लोज रहा यहाँ पर और ये आई के बाद एक और क्लोज रहा यहाँ पे। केम मेन वर्ब है, आई इसके ऊपर जो आई करने वाला है तो ये सब्जेक्ट है, टू प्रीपोजिशन है और दिल्ली इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब देखिए वो मैंने चीजें लिखनी छोड़ दी हैं, नाउन है, प्रॉपर है, कॉमन है, मटेरियल है, एब्स्ट्रैक्ट है, कलेक्टिव है, ये चीजें मैंने लिखनी छोड़ दी हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वो चीजें पता होंगी। और I paid myself the due rent, ये चीजें रह गई हैं, my self और द ड्यू रेंट, ये चीजें रह गई हैं, ये क्या होंगी? तो सबसे पहले बच्चे के दिमाग में तो यही आएगा कि I paid my self, sir ये एक काम करो इसको ऑब्जेक्ट बनाओ क्योंकि Reflexive case है। अब अगर आपने इसको जब सब्जेक्ट बनाया तो ये रेंट, रेंट क्या है? नाउन है। सर कैसे किया रेंट नाउन है? मैंने कहा आर्टिकल लगा हुआ है ना। देखिए ए एंड द आर्टिकल जो है वो नाउन के लिए आएँगे, किसी एडजेक्टिव के लिए तो आएँगे नहीं। तो ये द आर्टिकल लगा हुआ यानी पक्का रेंट जो है वो नाउन है। ड्यू क्या है सर? मैं क्या ड्यू बकाया, बकाया इस रेंट को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है। एक ऐसा वर्ड जो नाउन के बारे में बता दे वो एडजेक्टिव ही तो कहलाएगा। तो ये हो गया एडजेक्टिव। तो यहाँ पर ये नाउन है, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो तो ऊपर वाली कंडीशन याद करो। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को क्या बताया, ये बैठा बेचारा नाउन, इसको आप काम क्या दोगे? पाँच काम होते हैं, पाँचों में से एक काम करता हुआ नहीं मिलेगा। सब्जेक्ट बनेगा नहीं बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा नहीं बनेगा, दो ऑब्जेक्ट एक साथ आएँगे तो लगाओ भैया कंजंक्शन। सब्जेक्ट बनाओगे तो सब्जेक्ट के लिए एक और लाओ वर्ब। प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट प्रीपोजिशन है नहीं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बी की फॉर्म है नहीं, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मैंने कहा पढ़ाया नहीं, तो पाँचों में से कुछ नहीं किया, तो ये क्या किया? कुछ नहीं किया भैया ये। तो कुछ नहीं किया तो गड़बड़ हो गई ना। या आपने इसको ये लिखा, आप इसको सेंटेंस का मीनिंग देखेंगे तो ये तो सेंटेंस का मीनिंग है मैंने पे किया था भैया, रेंट पे किया था जब मैं दिल्ली आया था, तो ये बात बोल रहे हो। तो यहाँ पर आपने ये देखा ये माई सेल्फ ना गड़बड़ा रहा है। एक बात बताओ यार, आप खुद को कैसे पे कर सकते हो? आप खुद को कैसे पे कर सकते हो? क्या ऐसा हो सकता है कि आपने एक अपनी जेब से, अपनी एक पॉकेट से पैसे निकाले और दूसरी पॉकेट में रख लिया और कहा मैंने खुद को पे कर लिया? अगर कर पा रहे हो तो भैया आपको पागल खाने में भर्ती होने की जरूरत है, <laughs> तो ऐसी चीजें हो नहीं सकती। ओके, तो इलाज करवाने की जरूरत है। तो आई पेड माई सेल्फ नहीं होगा, आई पेड ड्यू रेंट होगा, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा, अप्रोप्रिएट चीज है यहाँ पे। तो माई सेल्फ का क्या करें भैया, माई सेल्फ पटको ना यहाँ पे, I myself paid the due rent, भाई मैंने खुद पे किया ड्यू रेंट, बचा हुआ किराया मैंने खुद पे किया जब मैं दिल्ली आया था। अब ये माई सेल्फ उठा के यहाँ नहीं रख सकते, ये गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए कितना बड़ा सेंटेंस बना हुआ है, कितने सारे यहाँ पर वर्ड्स आए हुए हैं। तो छोटा सेंटेंस, छोटे ऑब्जेक्ट होना तो वहाँ रखेंगे। I myself paid the due rent, ये क्लियर है। अगला सेंटेंस आओ जरा, she herself killed herself and her children, बहुत बढ़िया सेंटेंस। वर्ब क्या है? वर्ब है यहाँ पे मेन किल्ड। किसने मार लिया? इसने, शी ने, सब्जेक्ट। एंड क्या है? कंजंक्शन है। सर क्या दोनों Reflexive case और Emphatic Case दोनों क्या एक साथ आ सकते हैं? तो यही वो सेंटेंस है आपके लिए, दोनों एक साथ आ सकते हैं। कैसे भैया? मारने वाला कौन है? मारने वाली ये शी है। किसको मार दिया? खुद को मार लिया तो हर सेल्फ है, खुद को मार लिया। अब एम्फसाइज कर रहे हो यहाँ पे, आपके पड़ोस में मोहल्ले में एक मर्डर हो जाता है किसी महिला का, आपको लगता है कि उसको उसको किसी ने मार के चला गया होगा, लेकिन बाद में तहकीकात होती है और पता चलता है भाई किसको किसी ने नहीं मारा, उसने खुद अपने आप को मारा और अपने बच्चों को भी मार लिया।
तो ये वाली जो चीज आती है उसके ऊपर एम्फसाइज करने के लिए, तो ये होता है यहां पर एम्फेटिक, ये है एम्फेटिक और ये है Reflexive. ऐसा नहीं है कि दोनों को हम यूज एक साथ नहीं कर सकते, कर सकते हैं। फंक्शन देखो ना, अलग-अलग फंक्शन है। ये हर सेल्फ इस शी के ऊपर एम्फसाइज कर रहा है, जोर डाल रहा है, दबाव डाल रहा है, और ये हर सेल्फ ये एक्शन इसके ऊपर करवा रहा है। She herself killed herself and her children, children भी ऑब्जेक्ट है, हर इसको क्वालिफाई करने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। अब यहां पर एक और चीज आ रही है, उसने अपने बच्चों को मार लिया, ये कैसे कहेंगे? यहां पर तो ऐसा हो सकता है ना, उसने खुद मारा, उसने खुद अपने आप को मार लिया, और हर का मतलब है उसके बच्चे, ये उसके बच्चे तो किसी और के भी तो हो सकते हैं, किसी लेडी के भी बच्चे हो सकते हैं। जैसे ए और बी दो लेडी हैं, she killed, इस लेडी के बच्चे थे, she killed her children, तो ये हो गया। अब तो आप इसमें कैसे कहोगे कि इस लेडी ने अपने बच्चों को मार लिया, ये कैसे कहेंगे? She killed her own children, O W N यहां आ जाएगा। तो यहां पर अगर आपको बोलना है ओ डब्ल्यू एन, यहां बोल दीजिए कि भैया उसने खुद अपने बच्चों को मार लिया, तो सेंटेंस वही सही है, ये एडजेक्टिव है, इसको क्वालिफाई करेगा यहां पे। अगर आप ये नहीं बोलते हैं ये ऑन, तो ये चिल्ड्रन और ये हर, ये अलग-अलग हो जाएंगे यहां पर एक तरीके का, यानी इसने अपने बच्चों को नहीं किसी और के बच्चों को मारा है यहाँ। सेंटेंस सही है, सेंटेंस में कोई गड़बड़ नहीं है, सेंटेंस नो एरर है। मैं आपको बता रहा हूं कि खुद के बच्चों को अगर इसने कुछ किया है तो आप पहले बोलोगे कैसे उसको, ऑन लगा के। वैसे ये एडजेक्टिव का, एडजेक्टिव में भी हम फिर से इसको डिस्कस करेंगे। तो ये तो था आज के लिए आप लोगों का Reflexive और एम्फेटिक। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये दोनों के दोनों प्रोनाउन अच्छे से समझ आ गए होंगे, और आ गए होंगे तो भाई क्या करना है, छोटा सा एक काम करना है, लाइक, लाइक क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब क्या करना भैया, सब्सक्राइब तो आपको करना पड़ेगा चैनल। एक काम कर सकते हैं शेयर, शेयर तो आप दोनों को कर सकते हो, वीडियो को भी शेयर कर सकते हो और चैनल को भी बस शेयर कर सकते हो भैया, आपकी मेहरबानी होगी, मोटिवेशन मिल जाता है एक और वीडियो बनाने का। देखिए काफ़ी टाइम बाद वीडियो आ रही है, मैंने कहा बनानी है बनानी है बनानी है, आपका सपोर्ट होता तो ऐसा होता ना कि यार वेट कर रहे हैं वेट कर रहे हैं, बना ही देते। ओके, अगर इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के या यहां पर आप जाके देखेंगे तो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक किसका है सर? लिंक है फेसबुक का, अरे एफ लिखना है, अरे फिर से एफ लिखना है, फेसबुक का और टेलीग्राम का, दोनों के लिंक मिले हुए हैं आप लोगों को वहां पर, वहां जाके ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों को वहां पर पीडीएफ मिलने वाली है और भी बहुत सारी चीजें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वहां मिल जाएंगी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।